नौ दिन माता के मंदिर में जो एक पान का बीड़ा, एक पान का पत्ता लेगा, उसमें दो लौंग, दो पतासे, दो सुपारी, दो इलायची और थोड़ा सा सिंदूर रखकर अर्पण कर कर आएगा। नौ दिन लगातार अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान मिलेगा। पतिदेव का कोई एक्सीडेंट नहीं होगा, कोई आपके झगड़े चल रहे हो उसमें आपको निजात मिलेगी। आप दोनों के झगड़े चल रहे हो तो वो आपकी समधि हो जाएगी, आप लोगों का तलाक नहीं होगा, मैरिड लाइफ आपकी डिस्टर्ब नहीं होगी, लव लाइफ बेहतर होते हुए दिखाई देगी। और कोशिश करें कि आप माँ दुर्गा भवानी को इस वर्ष जब तैयार करें, श्रृंगार करें तो हर रोज़ उन्हें गुलाब का इत्र अर्पण ज़रूर करें। अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आम के पत्तों का बंद दरबार लगाएं, हो सके तो रोज़ उस पर स्वास्तिक बनाएं, रोज़ स्वास्तिक हटाएं। ये आप अपनी दुकान, फैक्ट्री, घर में भी कर सकते हैं, अपने व्यापार क्षेत्र में भी कर सकते हैं, अपने ऑफिस में भी कर सकते हैं और ख़ुद भी अच्छे से तैयार होकर रोज़ ऑफिस जाएं। सुबह जल्दी उठें, ब्रह्म मुहूर्त में देवी की पूजा करें, सूर्य को नमस्कार, सूर्य प्रणाम ज़रूर करें। नवरात्रों में एक अलग सी एनर्जीज पूरे ब्रह्मांड में होती है और माँ इस बार घोड़े पर बैठकर आ रही है, तो मिट्टी का घोड़ा या चांदी का घोड़ा या तांबे का घोड़ा या रुई का घोड़ा या प्लास्टिक का घोड़ा, कोई भी घोड़ा आप अगर माँ को अर्पण करते हैं तो वो हुए माता रानी आपकी सभी इच्छाओं को पूर्ण करती है और आपको लाइफ में शत प्रतिशत इसके रिजल्ट्स मिलते हैं। माँ दुर्गा भवानी केवल प्यार की भूखी है। माँ को प्यार से बुलाएं, अपने घर में बैठी हुई माँ का सम्मान करें, रोज़ सासू माँ या माँ के पैर छुएं, उन्हें भी कुमकुम लगाएं और उनसे आशीर्वाद लें। आप उस मंदिर में बैठी हुई दुर्गा की पूजा करते हैं और घर में बैठी हुई माँ के साथ आपके संबंध खराब हो तो शत प्रतिशत रिजल्ट्स ज़ीरो है। कमेंट्स में जय माता दी।